Hello everyone, welcome to the platform, welcome to NET JRF ADDA By TARGETABHI. So इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं डिस्कशन करने वाली हूँ और काफ़ी सारी क्वेरीज होती हैं हमारे लर्नर्स की कि NET करें कि PhD करें और Assistant Professor बने तो बने कैसे, ठीक है। अगर हमने NET कर लिया या फिर हमने JRF भी क्वालिफाई कर लिया तो क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे पास में जो हम अवेल कर सकते हैं। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेरी रहती है सभी स्टूडेंट्स की जो मैं रिजॉल्व करने के लिए एक पर्टिकुलर वीडियो बना रही हूँ। सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं तीन कैटेगरी के स्टूडेंट्स की। एक कैटेगरी स्टूडेंट्स हो सकते हैं नॉन NET, मतलब ऐसे लोग जिनका NET क्वालिफाई नहीं है, एग्जाम दिया था निकल नहीं पाया या फिर अभी तक एग्जाम नहीं दिया, ठीक है। एक हो सकते हैं NET वाले जिन्होंने एग्जाम दिया और उनका NET क्वालिफाई हो चुका है, और एक हो सकते हैं अपने NET प्लस JRF वाले ऐसे स्टूडेंट्स जो कि एकदम बेस्ट परफॉर्म करके JRF का सर्टिफिकेट अपने पास लेके बैठे हैं। सो इन तीनों टाइप के लर्नर्स के बारे में मैं डेफिनेटली बात करना चाहूँगी कि आप सबके पास में आपकी कैटेगरी के अनुसार क्या-क्या अपॉर्चुनिटी है। सबसे पहले एक, एक पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करना चाहूँगी। देखिए, हमारे इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है ना, अगर उसमें Assistant Professor आप लोग बनना चाहते हो तो आपका रिसर्च का एक्सपोजर होना चाहिए, ठीक है। डिपेंड करता है अगर आप एस्पायर करते हैं, अगर आपकी एस्पिरेशन ऐसी है कि यार मुझे कहीं पे परमानेंट नौकरी लगनी है और मुझे किसी बड़े कॉलेज में पढ़ाना है ताकि रिकग्निशन मिले और अपॉर्चुनिटी ज़्यादा मिले, तो अगर आप अच्छे कॉलेज में जाना चाहते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं, तो आपके पास में रिसर्च एक्सपोजर डेफिनेटली होना चाहिए, ठीक है। मैं बात करूँगी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की, ठीक है। Central universities as well as आप लोगों के स्टेट यूनिवर्सिटीज़, टॉप यूनिवर्सिटीज़ की मैं बात कर रही हूँ, ये हमेशा PhD की रिक्वायरमेंट रखते हैं अपने Assistant Professor की वैकेंसीज के लिए। ये हमेशा रिक्वायरमेंट रखते हैं कि आपका PhD पूरा होना चाहिए। जो परसुइंग होते हैं ना, परसुइंग स्टेटस पे, उनका भी बेसिकली इनको भी एलिजिबिलिटी दी जाती है, वो भी एप्लीकेशन फॉर्म्स या फिर अपनी वैकेंसीज में अपना फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं आपको रियलिटी बता रही हूँ। दो हमारे पास PhD कंपलसरी नहीं है Assistant Professor बनने के लिए, आप लोगों ने UGC की गाइडलाइन डेफिनेटली देखी होगी, लेकिन एक ये मान्यता है, ये इस तरीके से देखा जाता है कि अगर उसने PhD करी है तो उसके पास में सब्जेक्ट नॉलेज अच्छी खासी है, तभी वो हमारे जैसे लेवल की यूनिवर्सिटी के लिए पढ़ा पाएँगे। तो आप PhD या तो करे हुए होने चाहिए या फिर आप PhD परसुइंग होने चाहिए, ठीक है। अगर आप परसुइंग हैं और अगर आप उनकी कैटेगरी के हिसाब से, क्वालिफिकेशन के हिसाब से मैच करते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों का यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। इसके साथ में आपका रिसर्च के अंदर भी एक्सपोजर होना चाहिए, मतलब ऐसे नहीं कि PhD करी है लेकिन कोई भी पेपर पब्लिकेशन नहीं है, ठीक है। मिनिमम दो पेपर पब्लिकेशन मांगते हैं लोग बाग, सो ये देख लेना आप लोग। ये हो गए आप लोगों के पास में NET प्लस JRF वाला कि अगर आप PhD कर रहे हैं या फिर आप PhD कर चुके हैं तो आप हमारे देश की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में Assistant Professor बनने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ NET वालों का।
क्या NET वाले Assistant Professor बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे होते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ भी ऐसी होती हैं, मेनली इसमें प्राइवेट भी आ जाएगा आप लोगों का, ठीक है, प्राइवेट है ना, और कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस भी ऐसे होते हैं जो कि PhD की रिक्वायरमेंट नहीं रखते, वो NET क्वालिफाई मांगते हैं, ठीक है। सो अगर आपका NET क्वालिफाई तो आपके पास बहुत सुनहरा अवसर है Assistant Professor बनने का। लेकिन छोटा सा यहाँ पे क्या है, एक कैच है, वो क्या है कि यहाँ पे जो सैलरी रहती है ना आप लोगों की, वो उतनी नहीं रहती जितनी यूजीसी डिफाइन करता है, ठीक है। यूजीसी की अगर आप लोगों ने गाइडलाइन देखी है कि अगर Assistant Professor हैं तो सेवेंथ, अ, ग्रेड पे के हिसाब से आप लोगों की मिनिमम सैलरी साठ हज़ार रुपये and it can go up to ninety five thousand, ठीक है। ये आपका क्राइटेरिया रहता है, डिपेंड करता है आप लोगों के बाकी के पर्क्स पे भी। लेकिन यहाँ पे वो सैलरी आपको इतनी नहीं मिलती है, आप लोगों को मिनिमम तीस हज़ार रुपये सैलरी या फिर आप लोगों को चालीस पचास तक भी चली जाएगी, ठीक है। ये आपके स्टार्टिंग सैलरी मैं बता रही हूँ। आपकी सब्जेक्ट नॉलेज कैसी है, अगर आपका कोई भी रिसर्च एक्सपीरियंस रहा है तो वो कैसा, अगर आपके सब्जेक्ट पे कमांड अच्छी है ना तो आप लोगों को पचास हज़ार तक भी मिल सकते हैं किसी एक प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में, आराम से मिल सकते हैं। उसके लिए आपके पास अगर PhD नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, that is not even a criteria, ये मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपने NET क्वालिफाई किया है और आप Assistant Professor नहीं बनना चाहते, आपने क्वालिफाई करा, आपने एग्जामिनेशन लिखा, आपको अवेयरनेस जितनी भी थी आपने एग्जामिनेशन क्लियर भी कर लिया, लेकिन आपका मूड नहीं है Assistant Professor बनने का, लेकिन अगर आप दूसरी अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढना चाहते हैं तो काफ़ी सारी वैकेंसीज आती रहती हैं गवर्नमेंट की, ठीक है, गवर्नमेंट की as well as private colleges की, यूनिवर्सिटीज़ की, स्पेशली आई आई टीज़ की, आई आई एम्स की, आईसर्स की, वो आती है रिसर्च असिस्टेंट, रिसर्च एसोसिएट करके, ठीक है। तो रिसर्च असिस्टेंट आप लोग बन सकते हैं, इसके साथ में आप लोग रिसर्च एसोसिएट भी बन सकते हैं, ठीक है। इन दोनों ही पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन होती है वो NET भी रहती है और नॉन NET भी रहती है, ठीक है। तो अगर आप NET हो रखे हैं तो आपके पास में एक अपर हैंड रहेगा, आप इन पोस्ट के लिए अच्छे खासे एलिजिबल होंगे और आपको प्रायोरिटी दी जाएगी। और नॉट जस्ट दिस, अगर मान लीजिए अकेडमिक्स वाली जॉब हो गई, अगर आप किसी दूसरी जॉब में कर रहे हैं जिसका कहीं से कहीं तक लेना देना अकेडमिक्स का नहीं है, ओके, कहीं आप पे एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर काम करते हैं, लेकिन आप कभी भी जाके बताते हैं ना कि हाँ मैंने NET क्वालिफाई कर रखा है अपने उसके अंदर, ठीक है, तो आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो ये आप लोगों की क्रेडिबिलिटी को भी इंक्रीज करता है, क्रेडिबिलिटी को भी इंक्रीज करता है, ठीक है। हमारे ugc NET में काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स ऐसे हैं, मैं डेफिनेटली उनके बारे में यहीं पर ही बात करना चाहूँगी, जैसे कि हमारे पास में, हमारे पास में सोशल वेलफेयर वाला, ठीक है, सोशल वेलफेयर वाला हमारे पास में है, मैनेजमेंट वाले, इसके साथ में बाकी सारे काफ़ी सब्जेक्ट्स और हैं, ठीक है। कंप्यूटर साइंस इसमें नहीं है, इस कैटेगरी में नहीं है, मैं आप लोगों को बता दूँ। ये डायरेक्ट अगर आपने इसमें JRF हासिल कर रखा है और अगर आप इसमें NET क्वालिफाई हैं और आपके अच्छे खासे अगर नंबर आए हैं ना, तो हमारे को पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में भी काम करने का मौका मिल सकता है। Yes, you heard it right. आपकी डायरेक्ट सरकारी नौकरी लगती है अगर आप NET क्वालिफाई करा इन जैसे फील्ड में, जैसे मैनेजमेंट में फाइनेंस में आती है पीएसयू में वैकेंसीज, मैनेजमेंट में एचआर में वैकेंसीज आती हैं, हमारे पास लेबर वेलफेयर में, वेलफेयर में काफ़ी सारी वैकेंसीज आती हैं पीएसयूज में, ठीक है। सोशल, सोशल वर्क वालों की भी आती है, social work, okay, social work की भी आती है, इसके साथ काफ़ी सारी आती है, वो आप लोग चेक कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट पीएसयूज। तो हमारे जैसे देश के टॉप पीएसयू जैसे कोल हो गया, कोल इंडिया, ठीक है, हमारे पास में ओएनजीसी हो गया आपके पास में, इसके साथ में पावर ग्रिड हो गया, इनकी हर साल भर्तियाँ आती हैं, ठीक है, काफ़ी सारी भर्ती आती है और वो हमारे देश के टॉप लोगों को लेते हैं जिन्होंने NET और या और JRF क्वालिफाई कर रखा है। लेकिन अगर आपके पास JRF है तो आपको अपर हैंड मिलेगा डेफिनेटली, और आप इसमें जाके एक पूरी परमानेंट नौकरी ले सकते हैं, ठीक है। इसमें कॉन्ट्रैक्चुअल लेवल पे भी जॉब्स आती हैं, इसमें परमानेंट जॉब्स भी आती हैं। और इनका अगर स्टार्टिंग पैकेज बनाऊँ तो आप लोगों का मिनिमम 18 LPA यहाँ का स्टार्टिंग पैकेज रहता है, ठीक है। तो ये बट कुछ ही सब्जेक्ट्स के साथ में, स्पेशली मैनेजमेंट वालों का काफ़ी अच्छा क्राउड रहता है, सो मैनेजमेंट में काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप नॉन NET हैं तो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि अगर आपका पीजी हो गया है या फिर आप पीजी परसुइंग हैं तो आप कोशिश करें, अगर आप अकेडमिक्स में अपना करियर बनाना चाहते हैं ना, तो आप कोशिश करें कि आप अपकमिंग NET फॉर्म को फिल कर रहे हैं। बहुत ज़रूरी है NET क्लियर करना, ठीक है, क्योंकि यार हर साल सिक्स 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 परसेंट लोग क्वालिफाई तो होते हैं, लेकिन नंबर ऑफ वैकेंसीज उतनी ज़्यादा नहीं है, मैं डेफिनेटली मानती हूँ। लेकिन अगर आप अपने सब्जेक्ट में अच्छे हैं, ठीक है, तो जो इंसान सच में अच्छा है ना अपने काम में, उसके लिए जॉब की कमी नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा लैक कर रहे हैं तो आपको ये जो गैप है वो डेफिनेटली फिल करना पड़ेगा। सो नॉन NET वालों के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि काफ़ी सारे कॉलेजेस नॉन NET वालों को भी लेते हैं एज Assistant Professor. उनका ऐसा कुछ नहीं कि NET क्राइटेरिया हो, लेकिन अगर आपके पास NET है तो आपके पास एक एडेड एडवांटेज होता है, आपके जो चांसेस होते हैं सिलेक्शन वो बढ़ जाते हैं, ठीक है। सो आप लेवल देख रहे होंगे non NET, then NET and then NET plus JRF। तो आपके जो लेवल ऑफ सिलेक्शन है एज वेल एज सिलेक्शन होने का जो चांसेस है वो इंक्रीज होते हैं इस तरीके से। ये मैंने आपको अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज़ बताई हैं। रिसर्च असिस्टेंट की मैंने आपको, अ, अ, पोस्ट बताई, ठीक है। आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ती है, आपके रेज्यूमे में ये अच्छा पॉइंट एज अ डिस्कस किया जाता है, ठीक है। आप लोग कहीं पे भी जाके PhD कर सकते हैं, NET वाले भी जाके PhD कर सकते हैं। Let me tell you this as well, अगर आपने NET कर रखा है तो भी आप जाके PhD कर सकते हैं, ठीक है, PhD कर सकते हैं। कहीं जगह आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होगा और कहीं जगह आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं देना होगा, आपको डायरेक्ट एंट्री मिल जाएगी। आप लोगों को बस एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा और आपको अपने गाइड वगैरह से बात करनी पड़ेगी कि ठीक है मेरा ये रिसर्च का बेसिकली, अ, सिनॉप्सिस है, मैं यही काम करना चाहता हूँ। तो वो चीज़ अगर आपकी सेटल डाउन हो जाती है, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की मैं मेनली बात कर रही हूँ, सो NET वाले स्टूडेंट्स को प्रायोरिटाइज किया जाता है। सो आप कोशिश कीजिए अगर आप नॉन NET हैं तो आप NET क्वालिफाई करें, राइट। और अगर आप NET क्वालिफाई कर चुके हैं और अगर आपकी एज लिमिट 30 से ज़्यादा एक्सीड नहीं करी तो आप कोशिश कीजिए JRF के लिए फाइट कीजिए, क्योंकि यार JRF अगर आपने कर लिया ना और PhD अगर आप कर रहे हो तो गवर्नमेंट आपको 37,000 पर मंथ का स्टाइपेंड देगी ही देगी, ठीक है। और वो कब देगी? अगर आप PhD करेंगे तो। अगर आप PhD नहीं कर रहे तो गवर्नमेंट नहीं देगी भाई, ठीक है। अगर आप PhD कर रहे हैं, राइट, तो 37,000 पर मंथ आपको 2 साल तक मिलेंगे फॉर 2 ईयर्स। और अगर आप 2 साल सक्सेसफुली अपनी PhD सही से करते हैं तो आप SRF बन जाते हैं, ठीक है। पहले आप JRF होते हैं which is junior research fellowship, फिर आप SRF बन जाते हैं, सीनियर रिसर्च फेलो बन जाते हैं। उसके बाद में ये अमाउंट बढ़ के 42,000 के आसपास हो जाता है। इसमें HRM इंक्लूड नहीं कर रही हूँ, डिपेंड करता है वो आपके कौन सी सिटी है, ठीक है। अगर आप, अ, इंडिया की बेस्ट सिटीज़ में रहते हैं, मुंबई में रहते हैं, पुणे में रहते हैं, गुड़गांव में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, तो यहाँ पे इन्फ्लेशन ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पे चीज़ों के भाव ज़्यादा है, तो उस हिसाब से उनको हाउस रेंट अलाउंस भी मिलता है। सो आप लोगों का वेरी करता है टीयर 1, टीयर 2 और टीयर 3 के हिसाब से। सो अगर मैं 37,000 में HRA भी जोड़ूँ तो आप लोगों का 43,000 के आसपास आएगा पर मंथ। ये सभी उन स्टूडेंट्स को मिलेगा जो PhD कर रहे हैं, नो मैटर प्राइवेट से कर रहे हैं, नो मैटर सरकारी से कर रहे हैं, ठीक है। ये गारंटी सरकार की है, ये गारंटी यूनिवर्सिटी की नहीं है। University is not liable to pay this, the government is liable to pay this, ठीक है। सो आप लोग इस एग्जामिनेशन की इंपॉर्टेंस समझ गए होंगे कि it's really important to clear JRF। If you don't have the age limit, you have exceeded the age limit, so NET आप लोग डेफिनेटली क्लियर करें और हमेशा शुरू करें कहीं ना कहीं से, ठीक है। हो सकता है शुरू में आपको इतनी बेटर अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, हो सकता है कि शुरू में कॉलेज में आप लोगों ने एज Assistant Professor ज्वाइन करा और वहाँ पे आपको 40,000 लग रहे हैं, ठीक है, 40,000 आप लोग को मिल रहे हैं। हो सकता है शुरू में कम पैसे आपको मिल रहे हो, लेकिन हमेशा एक्सपीरियंस काउंट किया जाता है, ये आप लोग ध्यान रखें कि आज के डेट में, आज के सिनेरियो में जब इतना कंपटीशन, तो एक्सपीरियंस की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। 40,000 से शुरू कीजिए, आप अपना बेहतर काम कीजिए, आपको अप्रेजल डेफिनेटली मिलेगा, ठीक है। और फिर आप बाद में स्विच कर लीजिए, किसी बड़े कॉलेज, कॉलेज में चले जाइए, वो एक्सपीरियंस मांगेंगे, तो अगर आपके पास एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस होगा और अच्छे डोमेन, अच्छे सब्जेक्ट्स अगर आप पढ़ाते हैं तो डेफिनेटली वो काउंट किया जाएगा। सो ये कुछ बातें थी जो मैं आप लोगों को अपने एंड से बताना चाहती थी। आशा करती हूँ कि वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.